ranveer singh और alia bhatt की rocky aur rani ki prem kahani इस फिल्म का ऑफिशियल ट्रेलर आ चुका है और ये ट्रेलर सच में अच्छा लग रहा है। यानी इससे पहले इस फिल्म का जो टीजर आया था उसे देखने के बाद मैं इस फिल्म के लिए उतना भी ज्यादा एक्साइटेड नहीं था, यानी कि अगर मेरे पास टाइम है तो मैं देखूंगा इस फिल्म को, ऐसे टाइप की फीलिंग आ रही थी, क्योंकि इस तरीके की फिल्में हम लोगों ने बॉलीवुड में बहुत बार देख रखी है, जिसकी वजह से इस फिल्म का टीजर देखने के बाद मुझे ऐसा ही लगा था कि ये एक टिपिकल बॉलीवुड की एक फैमिली ड्रामा जिसमें रोमांस है, कॉमेडी है और इमोशंस भी है, वैसी फिल्म होगी। लेकिन अभी जो ट्रेलर आया है, इस ट्रेलर को देखने के बाद इस फिल्म के जो बार्स है वो थोड़े से हाई सेट हो गए। यानी ये ट्रेलर देखने के बाद फिल्म सच में प्रॉमिसिंग लग रही है। एंड एट the and ये फिल्म karan johar की है, जो इतने सालों बाद कोई फिल्म डायरेक्ट कर रहे हैं। यानी कि इनकी जो लास्ट फिल्म थी वो I think ऐ दिल है मुश्किल थी, जो ट्वेंटी सिक्सटीन में आई थी। और ये बात मैंने इससे पहले टीजर वाले वीडियो में भी बताई थी। लेकिन जो भी है, karan johar की फिल्म में थोड़ी सी लार्जर देन लाइफ होती है, लेकिन अच्छी होती है। सो rocky aur rani ki prem kahani इस फिल्म से थोड़ी सी होप है कि ये फिल्म भी अच्छी ही होगी। और ट्रेलर देख के हमें इस फिल्म के प्लॉट के बारे में जो पता चला है वो सच में प्लॉट भी इंटरेस्टिंग है। यानी ट्रेलर से हमें ये क्लियरली पता चल जाता है कि रॉकी और रानी इन दोनों को आपस में प्यार हो जाता है। लेकिन ट्रेलर में मुझे इंटरेस्टिंग प्लॉट ये लगा कि ये लोग आपस में अपनी फैमिलीज को चेंज करते हैं। यानी ट्रेलर से तो हमें यही पता चल रहा है कि रॉकी और रानी तीन महीने के लिए अपनी फैमिलीज को आपस में चेंज करने वाले हैं। सो रॉकी तीन महीनों के लिए रानी की फैमिली के साथ रहेगा और रानी रॉकी की फैमिली के साथ रहेगी। और वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो चेक करना चाहते हैं कि अगर वो तीन महीनों तक यहाँ पे सर्वाइव कर गए तो उन्हें लगता है कि वो अपनी अक्खी लाइफ भी एक दूसरे के साथ सर्वाइव कर लेंगे। लेकिन फिर प्रॉब्लम तब आ जाती है जब इनकी फैमिलीज इनके साथ खुश नहीं है। एक तो रॉकी का कैरेक्टर हमें ऐसा दिखाया गया है कि वो ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है और जितना रानी की फैमिली का क्लास है उतना वो क्लासी भी नहीं है, जिसकी वजह से रानी की फैमिली को लड़का पसंद नहीं है, जिसकी वजह से वो इन दोनों की शादी होने नहीं देना चाहते। यानी सिंपली बताऊं तो सच में मुझे ये प्लॉट इंटरेस्टिंग लगा। I don't know ऐसा रियल में कहा होता है या फिर होता भी है या नहीं, लेकिन मुझे इतना पता है कि बहुत टाइम पहले इसी तरीके का एक कोई शो आया था जिसमें I think moms को स्विच किया जाता था फैमिलीज में। I don't know कि उस शो का नाम क्या था, अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। सो हाँ, इस फिल्म का प्लॉट भी कुछ इसी तरीके का है और इसी की वजह से इस फिल्म में बहुत सारी कॉमेडी भी क्रिएट होगी। अब देखो, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि इस ट्रेलर में जो भी कॉमेडी हमें दिखाई गई है वो बहुत अच्छी है, लेकिन ज्यादा क्रिंजी भी नहीं लगती। बट हाँ, इस ट्रेलर में भी कुछ ऐसे सीन्स है जो थोड़े से ओवर लगते हैं, लेकिन इतने ज्यादा ओवर नहीं है कि हम उन्हें हैंडल नहीं कर सकते। वैसे इस ट्रेलर में इस फिल्म के लीड एक्टर्स ने जिस तरीके की डायलॉग डिलीवरी की है, मुझे कुछ जगह पे वो थोड़ी सी ऑड लगी। फॉर एग्जाम्पल, ट्रेलर के स्टार्टिंग में जो गाड़ी ठोकने वाला सीन दिखाया गया है जहां पे रॉकी और रानी एक दूसरे के ऊपर चिल्लाते हैं, इसके अलावा भी एक दो सीन्स और है जिसमें ये लोग सिर्फ डायलॉग डिलीवरी के नाम पे सिर्फ चिल्ला रहे हैं, तो ये मुझे थोड़ा सा ऑड लगा, लेकिन ठीक है, स्टार्टिंग वाला सीन थोड़ा सा कॉमेडी भी लगता है। और इसके अलावा हमें ट्रेलर में इमोशंस भी नजर आते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इनकी फैमिलीज इनकी शादी आपस में नहीं करवाना चाहते, जिसकी वजह से कुछ ना कुछ कांड तो होगा ही, जिसकी वजह से रोना धोना होगा, रिलेशंस टूटेंगे। लेकिन हम सबको ये भी पता है कि एट the and ये karan johar की फिल्म है, तो हम इमोशनल तो जरूर होंगे। बस यहाँ पे बुरी चीज ये हुई है कि इन लोगों ने इस ऑलमोस्ट साढ़े तीन मिनट के ट्रेलर में फिल्म की स्टोरी से रिलेटेड बहुत कुछ रिवील कर दिया है। यानी आप लोग ही सोच के देखो कि अगर आप लोग ये फिल्म थिएटर में देखने जा रहे हो तो आप लोगों को इस फिल्म की स्टोरी ऑलरेडी पता है और अगर फिल्म में हमें कुछ नई चीजें भी रिवील की जाती है तो मे बी हम लोग उन्हें भी प्रेडिक्ट कर लेंगे, अनटिल एंड अनलेस इस फिल्म में कोई ऐसा ट्विस्ट हो जो अनप्रेडिक्टेबल हो। लेकिन ट्रेलर देख के ऐसा लग तो नहीं रहा है कि फिल्म में कुछ ऐसा एक्सट्रीम ट्विस्ट होगा जिसे हम प्रेडिक्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी फिल्म प्रॉमिसिंग लग रही है क्योंकि बहुत टाइम बाद एक ऐसी big budget family entertainer film आने वाली है जो मे भी हो सकता है कि हमें पुरानी बॉलीवुड की फिल्मों की याद दिलाए। वैसे इससे पहले सत्य प्रेम की कथा ये भी फैमिली फिल्म आई थी जो सच में बहुत अच्छी फिल्म थी, एटलीस्ट मुझे तो बहुत अच्छी लगी थी, बट वो फिल्म बहुत ही डिफरेंट थी और इस फिल्म का भी review किया है मैंने, अगर नहीं देखा है तो देख लेना। और हाँ, ट्रेलर देखने के बाद बहुत लोगों का ये भी कहना है कि alia bhatt और ranveer singh की केमिस्ट्री यहाँ पे अच्छी नजर नहीं आ रही। अब I don't know कि ऐसा उन्हें क्यों लगा, लेकिन इस छोटे से ट्रेलर को देख के हम इस चीज को जज नहीं कर सकते क्योंकि मुझे तो ट्रेलर देख के ऐसा कुछ भी नहीं लगा। सो हाँ, एट the end मुझे ये फिल्म प्रॉमिसिंग लग रही है और बहुत टाइम बाद karan johar भी किसी फिल्म को डायरेक्ट करने के लिए वापस आए हैं तो थोड़ी सी होप भी है कि ये फिल्म अच्छी होगी। वैसे आप लोगों को rocky aur rani ki prem kahani इस फिल्म का ऑफिशियल ट्रेलर कैसा लगा और इस ट्रेलर को लेकर आपके क्या ओपिनियंस है मुझे कमेंट में जरूर बताना। इसके अलावा मैंने the Witcher season three का जो फर्स्ट पार्ट आया है उसका भी review किया है, अगर आप लोगों ने वो वीडियो अब तक नहीं देखी है तो स्क्रीन पे नजर आ रही होगी, टैप करो और देख लो। और साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना। सो मिलता हुआ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.